स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल में Shahid ansari में। आइए आज हम अर्धवार्षिक परीक्षा के अंतर्गत कक्षा दसवीं के सामाजिक ज्ञान के अंतर्गत अर्थशास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्न देख रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे अध्याय एक आर्थिक विकास की समझ के अंतर्गत यहाँ पे आर्थिक विकास का लक्ष्य या फिर गैर आर्थिक विकास का लक्ष्य या फिर तुलना का आधार, विश्व में देशों की तुलना का आधार क्या होता है, या फिर UNDP संयुक्त राष्ट्र विकास का कार्यक्रम या फिर विश्व बैंक विकास रिपोर्ट, ये सभी प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी, या फिर आप देख सकते हैं MID का पूरा नाम, या फिर ऊर्जा के परंपरागत स्रोत कौन से होते हैं या गैर परंपरागत स्रोत कौन से होते हैं, या फिर प्रति व्यक्ति आय की गणना कैसे की जाती है, ये इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। SDIR क्या है, या फिर सब भारत में साक्षरता वाला राज्य कौन सा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक वर्ष में अधिक उत्पादित वस्तुओं व सेवाओं की आय को हम क्या कहते हैं, देश के विकास का आधार क्या हो सकता है, ये सभी प्रश्न एक अंक में पूछे जा सकते हैं इस प्रकार। और अन्य प्रश्नों में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे विकास UNDP एवं विश्व बैंक का मापदंड क्या हो सकता है, इसको लिखना है, या फिर औसत प्रयोग एवं प्रयोग की सीमाएं क्या हो सकती हैं, ये सभी प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अलावा अध्याय दो में आप देख सकते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र के अंतर्गत ये महत्वपूर्ण प्रश्न एक अंक वाले हो सकते हैं कि प्राथमिक क्षेत्र किसे कहते हैं, द्वितीय क्षेत्र या तृतीय क्षेत्र, ये क्या कहलाते हैं, इनको याद करना है आपको। इसके अलावा रोजगार गारंटी योजना कब से लागू की गई थी और सकल घरेलू उत्पादक जीडीपी प्रकाशक कौन होते हैं, या फिर सूचना औद्योगिकी कौन कौन सी हो सकती है, ये सभी क्वेश्चन यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। इन सभी को आप याद कर लें स्क्रीनशॉट लेके। और इसके बाद यहाँ पे संचित भूमि, उत्पादित मूल्य के कुल योगफल या सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र कौन कौन से हो सकते हैं, या फिर यहाँ पे प्राथमिक द्वितीयक क्षेत्र की गतिविधि कौन सी है, और ये सभी क्वेश्चन। इसके अलावा कर्ज भार, फसलों का कम मूल्य, ये सभी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से। प्राकृतिक संसाधन पर आधारित क्रिया कौन सी कहलाती है, या फिर उत्पादित वस्तु एवं सेवाओं का सकल मूल्य को हम क्या कहते हैं, ये सभी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अलावा अतिरिक्त प्रश्न के अंतर्गत आप देख रहे हैं कि दो और तीन अंक में कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक क्षेत्र के विभाजन को लिखना है, या क्षेत्र को, को के रोजगार एवं सकेलू सकल घरेलू उत्पाद डीजीपी पर क्यों केंद्रित करना चाहिए, ये सभी क्वेश्चन महत्वपूर्ण हो सकते हैं। या फिर तृतीयक क्षेत्र अन्य क्षेत्रों में किस प्रकार भिन्न है, या फिर प्रच्छन्न बेरोजगारी एवं शहरी क्षेत्र ग्रामीण क्षेत्रों का उदाहरण यहाँ पे हो सकते हैं, ये सभी प्रश्न। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं खुली बेरोजगारी और प्रच्छन्न बेरोजगारी में अंतर क्या हो सकते हैं, या फिर अर्थव्यवस्था के विकास में प्रत्येक क्षेत्र की भूमिका क्या हो सकती है, ये सभी क्वेश्चन। तो इस प्रकार से असंगठित क्षेत्र में श्रमिकों का शोषण किया जाता है, समझाइए, ये क्वेश्चन हो सकते हैं। इसके अलावा आप देख रहे हैं यहाँ पे अध्याय तीन के अंतर्गत यहाँ पे मुद्रा एवं साख के अंतर्गत कैसे क्वेश्चन एक अंक में पूछे जा सकते हैं, जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पे मुद्रा के आधुनिक रूप हैं और वस्तु के बदलने, वस्तु का आदान प्रदान को क्या कहते हैं या केंद्रीय सरकार की ओर से करेंसी नोट जारी कौन करता है, ये इस प्रकार के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे करेंसी नोट जारी करता या फिर कौन है, रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी, स्वयं सहायता समूह कार्य किसके द्वारा किया जाता है या औपचारिक खेत स्रोतों की कार्य प्रणाली वाली संस्था कौन है, ये सभी क्वेश्चन हो सकते हैं। दो अंक वाले क्वेश्चन में आप देख सकते हैं कि कैसे क्वेश्चन हो सकते हैं। जोखिम वाली परिस्थितियों में ऋण कर्जदार के लिए समस्या खड़ी हो सकती है, तो यहाँ पे किसके लिए समस्या खड़ी हो सकती है दिया गया है। और यहाँ पे मुद्रा आवश्यकता के दोहरे संयोग की समस्या किस प्रकार सुलझाता है, ये सभी प्रश्न हो सकते हैं। हमें भारत के ऋण के औपचारिक स्रोतों को बढ़ाने की ज़रूरत क्यों है, या स्वयं सहायता समूह संगठन के उद्देश्य एवं विचार क्या हैं, या अतिरिक्त मुद्रा वाले ज़रूरतमंद लोगों के बीच बैंक किस प्रकार मध्यस्थता रखते हैं, ये सभी क्वेश्चन हो सकते हैं। अब इसके अलावा यहाँ पे आप देख रहे हैं बैंक द्वारा कुछ कर्जदारों को ऋण क्यों नहीं देती है, इसका कारण आपको बताना है, या फिर अतिरिक्त मुद्रा वाले ज़रूरतमंद लोगों के बीच बैंक किस प्रकार की मध्यस्थता करती है, और यहाँ पे हमें भारत में ऋण के औपचारिक स्रोतों को बढ़ाने की ज़रूरत क्यों है, या फिर स्वयं सहायता समूह संगठन के उद्देश्य क्या हैं। इसके अलावा यहाँ पे देख रहे हैं आप, यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो सकते हैं। भारत में करेंसी नोट कौन जारी करता है और यहाँ पे ऋण के औपचारिक और अनौपचारिक माध्यम कौन से होते हैं। और इसके अलावा यहाँ पे आप देख रहे हैं कि चौथा अध्याय जिसके क्वेश्चन पूछे जाने हैं वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था के अंतर्गत एक अंक वाले क्वेश्चन इस प्रकार के हो सकते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। इसके अलावा ये देख रहे हैं आप यहाँ पे कि वैश्वीकरण किसे कहते हैं या फिर उदारीकरण क्या होती है, विकसित देश वैश्वीकरण के जीवन स्तर पर सुधार की व्यवस्था करते हैं, और विश्व व्यापक स्तर की संगठन व्यवस्था कब हुई थी, या फिर इलेक्ट्रॉनिक डाक भेजने का माध्यम कौन है, ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। इनके अलावा यहाँ पे दो अंक वाले प्रश्नों में आप देख रहे हैं वैश्वीकरण में सर्वाधिक लाभान्वित हुए, और इसके अलावा यहाँ पे देख रहे हैं आप वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं। इसके अलावा भारत सरकार द्वारा विदेशी व्यापार एवं विदेशी निवेश पर अवरोधक लगाने के कारण लिखना है, श्रम कानून में लचीलापन कंपनियां कैसे मदद करती हैं, और इसके अलावा दूसरे देशों में बहुराष्ट्रीय कंपनियां किस प्रकार नियंत्रण कर सकती हैं। इसके अलावा आप देख रहे हैं वैश्वीकरण का प्रभाव एक समान नहीं होता है, या उपभोक्ता के दो अधिकार लिखिए, ये सभी क्वेश्चन आपको याद करना है। और यहाँ पे अध्याय पाँच की बात करें तो उपभोक्ता का जो अधिकार है इसके अंतर्गत एक अंक वाले ये क्वेश्चन हो सकते हैं। यहाँ पे एक अंक में आपको एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है, वार्षिक परीक्षा में पूछा जाएगा। हॉल मार्क क्या होते हैं, वूल मार्क क्या होते हैं, या फिर एक मार्क क्या होते हैं, ये सभी मानक चिन्ह क्या कहलाते हैं, इनका क्वेश्चन देखना है, इससे संबंधित प्रश्न याद करना है, प्रश्नों के आंसर याद करना है। इसके अलावा यहाँ पे बाजार में नियमों एवं विनियमों की आवश्यकता क्यों पड़ती है, चार अंक वाले प्रश्नों में महत्वपूर्ण हो सकते हैं। इसके अलावा चार अंक वाले प्रश्नों में महत्वपूर्ण आप देख रहे हैं, भारत में उपभोक्ता आंदोलन की शुरुआत के कारण लिखना है या फिर उपभोक्ता शोषण के नाम लिखना है, ये सभी क्वेश्चन हो सकते हैं। और उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के निर्माण की जरूरत क्यों पड़ी, इसके आधार पर परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे आपको बताया गया है, आपका पेपर बहुत अच्छा जाएगा अगर आप इन प्रश्नों को तैयारी कर लेते हैं। तो इसी प्रकार के कंटेंट से जुड़े रहने के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।